Hello Friends, आज मैं आपको Scent of Woman, ये 1992 की मुवी एक्स्टोरी करने वाला हूँ इसके I am liberating 8 out of 10 है, यानि के बहुत ये सही मुवी है इस मुवी में एक old करना मरना चाता है, पर इसके मरने से पहले बहुत सारी विशेश होती है ये विश कंप्लेट करने में एक स्टोरी लाइन है, तो डारेकली शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें बड़ी सी एक स्कूल दिखाई गई है ये पियरे नाम की स्कूल है और ये बहुत ही फेमस है, यहां बहुत स्कॉलर लेट के पढ़ते है यहां हमें हमारा में क्यारेक्टर दिखता है, इसका नाम चारली होता है ये जो वीक होता है, थैंक्सकीविंग का वीक होता है और सब स्टूडन्स अपने घर जाने वाले होते है इसके बात कुछ बिकड़े हुए बच्चे स्कूल के बाहर हमें दिखते है उनका जो principal होता है ये एक नई कार में आता है इससे हो जलने लग जाते है क्योंकि management ने इसने अपना job अच्छे से किया है इसी वज़े से उसे एक कार दी है ये सब लड़के अपने principal को hit करते है ये सब अप plan बना रहे होते है इने skiing के लिए इस Thanksgiving पर जाना होता है चारली एक पूर background जाता है उसके पास इतने पैसे नहीं होते Thanksgiving आने से पहले जो छुट्टिया होती है इसमें वो जॉब करने वाले है उसे जो पैसे आएंगे इसे वो अपने घर जा सकता है चारली इन सब को मना करकर हागे चला जाता है चारली फिर अपनी जॉब इंटर्व्यू के लिए एक घर में आ जाता है यहाँ जो लेडी रहती है उसके ओल्ड फादर होते है यही हमारे करनल है यह जो लेडी है यह अपने husband के साथ जरा थैंक्स वी इन पर बाहर जाने वाली है पर इसके जो फादर है यह आने रहे तो इसके फादर का ख्याल रखने के लिए चारली को यह जॉब दिया जा रहा होता है वो अंदर जाने से पहली उसे गय देती है कि वो ज़्यादा कुछ क्वेशन पुछे तो इन्नोर कर देना अब हमें कर्नल के पास चारली दिखता है कर्नल जो है यह बहुती स्टेट फॉर्वर, रूड, वुमनाईजर इस थरा का कारेक्टर हमें दिखाये का है जो लेडी होती है यह चारली को उसने पहले ही बोला होता है कि इससे सर मत बुलाना पर चारली जब घर में जाता है उससे उसका नाम पुछा जाता है तो इस सर बोलता है तो फिर कर्नल उस पर छीर जाता है कहता है कि मुझे कभी भी सर मत बुलाना उससे कर्नल या फ्रांक इसमें से कोई भी बुला सकता है ये कहता है, करनल फ्रांक जब चारली को देखता है, तब उसे गेस्ट करने लग जाता है, उसे बाईदा चल जाता है, कि ये पूर फैमिलिस आता है, ये आजम संकरता है, यी एज अनोजिन करता है, चारली बताता है कि मेरी मदर convenience store डूर चलाती है, वो फिर उसे पूछता है क तुम इस गाव में क्या कर रहे हो उसे बताता है कि वो बेर्ड में जाता है Frank उसे बोलता है कि तुम इसे अफोर्ड कैसे कर सकते हो तुमारे mother और father तो efforts लेते ही है फिर भी तुम कैसे इसे अफोर्ड कर पाते हो Charlie एक special scholarship जीता हुआ होता है Frank की granddaughter खेलते खेलते वहाँ आती है Frank उसे भी चिला कर कहीं दूर खेलने के लिए कहता है उसके grandson granddaughter होते है पर फिर भी उनसे वो प्यार नहीं करता Charlie जब बोल रहा होता है कि कैसे हो यहाँ रहना अपोर्ड कर सकता है तो Frank बोल हो जाता है Frank केता है कि क्या तुम मुझे patronize करते हो यानि कि कितना struggle तुम कर रहे हो यह मुझे बता रहे हो यह RV में करनली था तो कहता है कि तुम्हारे जैसे मैंने बहुत देखे है इन्हें में कड़ी punishment देता था यह कहकर उसे वो dismiss कर देता है Charlie फिल घर में जाता है Frank की जो बैटी होती है उससे मिलता है उससे कहता है कि मुझे इंटर्विव अच्छा नहीं गया मुझे नहीं लगता मुझे जॉब मिल सकता है Frank की बैटी कहती है कि तुम्ही तो इस इंटर्विव के लिए आये हो तुम्हें इस जॉब लेना पड़ेगा 300 डॉलर्स हम तुम्हें देंगे कि बहुत ही easy job होगा वो कहता है कि easy job है ऐसा मुझे नहीं लग रहा फिर Frank की बैटी कहती है मुझे इस holiday की बहुत ही जरूरत है अजर तुम्हें जॉब नहीं लोगे तो बहुत ही problem हो जाएगा वो फिर उससे confidence देती है वो कहती है Frank जरा tough लगता है पर जब विकेंड खतम हो जाएगा तब तुम अच्छे best friend बन जाओगे चारली को भी पैसो की जरूरत होती है फिर जॉब लेने के लिए वो ready हो जाता है चारली रात में लाइबरेरी में काम करता है लाइबरेरी में जो बिगड़े होए बच्चे थे उसमें से एक विली भी होता है विली रात तक इस लाइबरेरी में रुखता है और ये दोनों फिर बहार आते है जब ये अपने रूम तक जा रहे होते है तब जो बिगड़े हुए दूसरे बच्चे थे इनको देखते है जो लैम्पोस्ट होता है इस और बारा सब बोलूम वे लगा रहे होते है ये देखकर वीली हसने लग जाता है ये कुछ ना कुछ तो शरारत करेंगे ये देखकर उसे बहुत हैसी आती है तब ही उनके एक प्रोफेसर बहाती है ये इन सब को देख लेती है वीली इसको कवर करने की कोशिश करता है पर एक करने बाता नेक्स दिन स्कूल में जब प्रिंसिपल आता है तो लैम्पोस के नीचे ही वो गाड़ी लगाता है ये जब गाड़ी लगाता है स्कूल का जो स्पिकर होता है वो बजने लग जाता है जो सरारीदी लड़के थे ये कॉमेंटरी करने लग जाता है वो खहते हैं कि प्रिंसिपल ने मैरेजमेंट की चाटी है इसे वाज़े से इसको एक कार मिली है यह जब वो कहे रहे होते तो बलून फुला लेते है इस बलून पर प्रिंसिपल का गंदा कार्टून भी होता है यह देखकर प्रिंसिपल चीड जाता है और इस बलून को फोड़ने ही उकोशिश करता है जब इफोड़ता है तो इसमें बहुत ज़रा पेंट होता है इस पेंट से ही कार पुरी खरा हो जाती है इसके बाद हमें डारेक्ली प्रिंसिपल के ओफिस में विली और चार्ली ये दोनों दिखाए गए है टीचर ने इन दोनों को देख लिया था पर जो लड़के थे इन्हें वो देख नहीं पाई थी अब प्रिंसिपल इन दोनों से पूछता है कि कल रात क्या हुआ था मुझे सब कुछ बताओ ये दोनों कहते हैं कि हम सही से देख नहीं पाए फिर विली को प्रिंसिपल अपने ओफिस से निकाल देता है इसके बाद वो चारली से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो प्रिंसिपल फिर चारली को एक ओफर देता है वो कहता है हावर्ड में मैं एक लड़के को अडमीशन दिला सकता हूँ मैं अब साल एक लड़के को recommend करता हूँ और जिसके financial situation बहुत ही खराब होती है इसको मैं recommend करता हूँ इस साल वो Charlie को recommend कर सकता है पर इसके पहले जिस लड़कों ने ये सब किया है इनके नाम उसे देने पड़ेंगे चारली अपने friends का नाम नहीं बता सकता क्योंकि उसे गलत लगता है इसलिए वो मना कर देता है प्रिंसिपल के लिए बहुत ही पसंद होता है अपनी जो institute है इसकी respect, integrity ये खराब नहीं होने चाहिए इसलिए जो culprit से इन्हें उसे ढूड़ना ही है ये चारली को बोलता है क्यों तुम्हें ज़रा time देता हो, weekend पर सोचो और इसके बाद मुझे फिर से कहो चारली जब office से बाहर आता है वहाँ वीली भी होता है वीली उसे कहता है कि ज्यादा तुम tension मतलो हमें ज्यादा वर्री करने के कोई भी ज़रूरत नहीं है वो उसे कहता है कि principle जो है ये हमें पोड़े फोल्ड करने कि लिए कहता है, चारली उसे पुछता है कि हम कहां जा रहे हैं, वो कहता है कि तुम तुम्हारा काम करो, ज्यादा कुछ सवाल मत पूछो, frank की बेटी फिर से ुसे मिलने आती है, frank चारली से कहता है कि तीन बार मुझे मिल चुके है, इसे मुझे छ जब मुझे सारी की जरूत पड़ेगी ये बहुत ही जादा strict होता है बाहर फिर एक taxi आती है वो कहता है कि चलो अब हमें चलना है Charlie कहता है कि मुझे पता नहीं था कि हमें कहा जाना है Frank कहता है कि मेरे daughter तुमें कहना भूल कही है Charlie जब उसे पूछता है कि कहा जाना है तो कहता है कि हमें New York जाना है Charlie उसे कहता है कि मैं New York नहीं जा सकता ये इसके लिए ज़रा ज़्यादा responsibility हो जाएगी इसके पीचे एक reason है Frank को ज़्यादा दीखना ही बाता ये practically अंधा ही होता है एक अंध्या आदमी को New York ले जाना ये बहुत गलत हो जाता है इसलिए ये मना कर रहा होता है Frank कहता है कि क्या तुम responsibility से डर रहे हो वो फिर उसे force करता है और लेकर ही जाता है Frank ने first class ticket book की होती है वो फिर plane में alcohol मंगवाता है जब उसे serve करने के लिए aerospace आती है तो उसी खुश्बू से उसने जो send पहना है ये वो जान लेता है इसका नाम क्या होगा ये वो guess करता है और उसे नाम से पुकारता है Charlie surprise हो जाता है वो बुशता है कि तुमने कैसे ही guess कर लिया फ्रैंक को लोगों के नाम या लोग कैसे है इसके बहुत ज़ादा जानकरी होती है अक्सेंट ये OSS बनी है ये जहां रहती थी इससे मुझे पता चल गया कि इसका जनरल नेम यही हो सकता है Charlie surprise होता है कि Frank इतना intelligent है Charlie उसे पुशता है कि हम New York की जा रहे है Frank कहता है कि जब मुझे बताना होगा तब मैं तुम्हें बता दूँगा Frank अब AeroStays को फिर से बुलाना चाहता है वो कहता है कि woman God ने सबसे अच्छी बनाई उजी चीज़े होगी वो woman ही होगी वो कहता है कि woman के जो hero थे है यही सबसे बढ़िया होते है उनके lips जब हम इसे kiss करते है तब desert के बाहर हमें wine मिली है ऐसा लगता है वो बहुत ही औरतों की तारिफ करता है Charlie कहता है कि तुम्हें तो बहुत ही ज़ादा वारते पसंद है New York में आने के बाद एक five star hotel में आते है यहाँ बहुत सारी alcohol होती है फ्रैंक को यह सुनकर अच्छा लगता है और कौन-कौन से brand है यह चारली से पोचता है चारली फिर एक call लगाता है वो आपने लिए एक limo book करता है एक बढ़े से hotel में जाकर वो dinner करने वाले होते है चारली फ्रैंक से कहता है कि यह सब तुम क्या कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ dinner नहीं कर सकता मुझे फिर से घर जाना पड़ेगा फ्रैंक कहता है कि तुम मेरे साथ आयो मैं तुम्हें बिना खाय पिया नहीं छोड़ सकता तुम्हारे जो flight है यह 10 बजे है तब तक तुम क्या करोगे हम जाकर खाना खाकर आ सकते है चारली भी आप इसके लिए मान जाता है जब यह लीमो में होते है तो लीमो का जो driver होता है उसे फ्रैंक सवाल करने लग जाता है उसे कहता है क्या तुम किसी escorts को जानते हो यह driver कहता है कि maybe तो फ्रैंक कहता है कि मुझे top class escorts चाहिए है यह driver कहता है कि मैं कुछ आरेंच कर सकता हूँ यह जब कार में होते है फ्रैंक को लगता है कि चारली जड़ा uncomfortable है उसे बोलता है कि कुछ ना कुछ तो तुम सोच रहे हो मुझे बता दो कि क्या तुम सोच रहे हो फिर चारली उसके school में जो भी incident होआ है यह सब उसे बताता है फ्रैंक उसे बुछता है कि यह जो विली है इसके father reach होंगे फ्रैंक उसे कहता है कि वो reach है और तुम poor हो इसमें ज़्यादा सोचने कि कोई भी ज़रूद नहीं है जब यह hotel में आते तब चारली उसे बुछता है कि इतना ज़्यादा बड़ा hotel तुम कैसे अफ़ोड कर सकते हो फ्रैंक कहता है कि मेरे जो pension में किरा थी यह सब मैंने स्योग करकर रखी है चारली फिर उसे बुछता है कि तुम्हारा आप plan क्या है तुम क्या करने वाले हो फ्रैंक कहता है कि मेरे कुछ list है जो मैं complete करना चाता हूँ एक अच्छा सा dinner में करना चाता हूँ इसलिए यह hotel में आये है इसके ब्रदर के साथ family thanksgiving वो करना चाता है एक औरत के साथ तो सोना चाता है और यह सब हो जाने के बाद विए अपने आपको मार देने वाला है यह वो चारली को बताता है चारली सब्राइस हो जाता है उसे धक्का लगता है उसे बोलता है कि यह तुम क्या बोल रहे हो फ्रैंक फिर से कहता है कि मैं आपने आपको मार देने वाला हूँ ये फिर डिनर कर दे, फ्रैंक फिर चार्ली से कहता है कि तुम्हारी जो फ्लाइट है, ये आप मिस हो चुकी है, जो एक्चुल ताइम था, वो 9 बजे का था, पर इसने 10 बजे बोला था, उसे कहता है कि कल मुझे तुम्हारी जरूरत पढ़ने वाली है, तुम्हें यहां रु इसका अब पूरा मजा भा ले रहा होता है, चार्ली को अपने फ्रेंड विली को कॉल करना होता है, जो सिच्वेशन इसके बारे में पूछना होता है, ये प्राइवेट रूम में जाकर बात करना चाता है, पर फ्रैंक उसे बता देता है, कि मेरे रूम में तुम्हें नहीं करने वाले हैं, जब ये call खतम हो जाता है, तो Frank Charlie से कहता है, ये तुम बोर हो और वो reach है, वो reach का कुछ ही बिगार नहीं सकते हैं, पर तुम्हारा बहुत कुछ बिगार सकते हैं, जो इन्हें पता करना है, ये पता करकर ही रहेंगे, और तुम्हें इन्हें बता देना चाहिए, ये जो तुम्हारा फ्रेंड विली है, इसके फादर को खुषन कुछ तो पता ही चल जाएगा, और इसके बाद विली ही सब कुछ बता देगा, इसमें तुम्हारा ही सबसे जादा नुक्सान हो जाएगा आज थैंक्सगीविन है तो Frank का जो ब्रदर है उसके घर पर Frank को चारली आते हैं जब वो यहाँ पोचते है तो किसी को भी खुशी नहीं होती Frank को जो nephew होती है, nephew की wife होती है, यह भी बावत है, पर इनको भी उनके नाम से वो नहीं पहचानता Frank का बदर Charlie से पुछता है, कि तुम कौन हो, वो कह देता है, कि वो इसकी care करने के लिए यहाए हुआ है Frank suicide करने आला था, इससलिए Frank के brother को यह कहता है, कि यह बहुत lonely है फ्रैंक का ब्रदर कहता है कि तुम तो अपने घर लेकर जाते है मेरे घर क्यों इसे लेकर आया हो यह फ्रैंक सुन लेता है फ्रैंक और उसके ब्रदर की फैमिली यह सब अब लंच करने के लिए बेट जाते है लंच टेबल पर फ्रैंक की जो war stories होती है यह वो सब को सुनाने लग जाता है फ्रैंक का जो nephew होता है यह फ्रैंक को बहुत ही hit करता है यह उसे कहता है कि तुम तुमारे फैमिली को भी नहीं जानते हम कौन है हमारा नाम क्या है यह भी तुम नहीं पता है फ्रैंग अपने नेफियू के इंसल्ट करने के लिए कहता है कि तुम्हारी जो वाइफ है या अनसाटिस्पेड है तुम इसका अच्छे से खायाल रखो नेफिय फिर चीर जाता है कि तुम बहुत ही इंटरस्पॉंसिवल हो फ्रैंग ने अपने आइसाइट कैसे लॉस किये वो चारली को बताता है ये कहता है कि आर्मी में था पर इसकी सुपीरियर्स से किसी से भी अच्छे सनेप बन दी थी इसे वज़े से इसका कभी प्रमोशन नहीं हो पाया एक दिन ये ग्रेनेट से खेल रहा था इसकी जो पीन थी ये निकल गई थी और इससे इसका एकसिडन्ट हो गया इसकी आइसाइट चली गई इसने सब को बताया कि इसने जो पीन है वो अंदर ही डाल कर रखी थी पर इससे कुछ फरक नहीं पड़ा फ्रैंक उस पर बहुत ही चिर जाता है उसका गरा पगड़ लेता है अपने प्रदर से बात करकर वहाँ से फ्रैंक चला जाता है नेकस दिना में दिखता है कि फ्रैंक की पास एक गण होती है इस गण को तोड़कर वो फिर इससे जोड़ रहा होता है वो चारली को बताता है कि मेरा time count करो उसे 30 second ही लगते है उसे 25 second चाहिए होते है चारली एगन देखकर डर गया होता है फ्रैंक अपने आपको मार सकता है इसा उसे लगता है फ्रैंक को अभी भी कुछ चीज़े करने होती है तो फ्रैंक चारली को कहता है कि और एक दिन तुम रुख जाओ चारली कहता है कि मैं यह रुख सकता हूँ पर तुम्हारी जुगान है यह तुम्हें मुझे देनी पड़ेगी फ्रैंक कहता है कि मैं करनल था मैं कभी भी अपने आम किसी को भी ने देता चारली मारने रहा था तो उसे सिर्फ गोलिया दे देता है चारली जो वहाँ से जाने लग जाता है तो उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो चारली कहता है यह गलत है सही गलत मैं फरक में जानता हूँ Frank कहता है कि इसी कुछ भी चीज नहीं होती तुम्हें जो करना है तुम भो कर सकते हो Frank इस पर भीलीव नहीं करता Frank और Charlie सिटी में गुमते हैं Frank सेविंग एकरह करता है जब रस्तव से चल रहे होते हैं तो फ्रैंक उससे बोचता है, कि और भी तुम्हें कुछ चीज़ खाये जा रही है, मुझे तुम्हें यह बता तो, चारली कहता है, कि मुझे ब्राइब दी गई थी, मैं अगर हा के देता, तो मैं हरवर्ड में जा सकता हूँ, फ्रैंक कहता है, कि तुम्हें यह ले लिनी चा पारे में ऐसा हमें नहीं बता सकता, फ्रैंक कहता है, कि अगर तुम्हें ऐसा सोच रहे होगे, तो इस वर्ड में तुम्हें बहुत जादो तकलिफ होने वाली है, यह दोनों फिर डिनर करने के लिए और एक बड़े से होटल में आ जाते है, वह फ्रैंक को एक स्मेल आती है वो भुशता है कि यह स्मेल कहा से आ रही है, एक लड़की बेटी हुए होती है, चारली इसकी लोकेशन उसे बताता है, फिर फ्रैंक उट जाता है और लड़की के बास जाकर वो दोनों बेट जाते है, यह अकेली होती है और फ्रैंक को लगता है कि इसे कमपनी की जरूरत ह जब वो उससे बुशता है तो यह लड़की कहती है कि मेरा जो बॉइफरेंड है कि अभी अभी आने वाला है, फ्रैंक कहता है कि तब तक हम तुमें कमपनी दे सकते हैं, फ्रैंक उससे बुशता है कि यह डांस चल रहा है, तुम क्यों डांस नहीं करें, वो खेती है कि मेरा एससे टेबल पर आकर बेट जाते है, इस लट़िगी का फिर बॉइफ्रेन भहाता है और इन दोनों को सीटी में जाना होता है, इन दोनों का जो बील लोता है, यह फ्रेंक इनसिस्टर होता है, कि हो पे कर दे, फ्रेंक और चारली रात में अपनी denial में ये में एक जगह आते ह खोटेल होता है, फ्रैंक ने अपने टाइवर को बोला था कि उसे एसकोर्ट की जरूरत है, यह इसकी पास अब आ चुका है, चारली गाड़ी में रुखता है और फ्रैंक इस औरत के साथ सोने के लिए जाता है, फ्रैंक जब गाड़ी में से अपने फ्रैंड को कॉल लगाता ह तो उसे पता चलता है, कि विले ने अपने फादर को बता दिया है, वो अपने फादर को नहीं बताने वाला था, जैसे फ्रैंक ने कहा था, वैसे ही सब कुछ हो रहा है, जब रात हो जाती है, तो फ्रैंक वापस आ जाता है, और ही होटेल में आ जाते है, निक दिन सुबा जब होती है तो फ्रैंक बहुत ही ठक चुका होता है उसे कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा होता है चारली को लगता है कि हम इसे चीरलिप करने के कोशिश करता है वो कहता है कि हम नियॉयॉक में कुछ करते है कही हम जा सकते है ड्राइव के लिए हम जा सकते है जब फ्रैंक ड् कि वीकर टेस्ट ड्स ड्राइव करना चाहते है न यूने मना कर देता है वह कहता है कि यह बहद ज्यादा कॉस्ली है अगर इसको कुछ हो गया तो हम से अफ़र्ड नहीं कर पाएंगे फ्रैंग बहुत ही पस्पेसि मैं हो ताह अर इसे मिन ड्राइब देते है oh उसके बाद ये ड्राइव करने के लिए गाड़ी को बाहर ले कर जाते है चारली ये गाड़ी बहुत स्लोली स्लोली चाहरा होता है थोड़ी देर बाद एक सुमसान जगा पर वो आजाते है और अब फ्रैंक गाड़ी चलाना चाहता है फ्राइंक को कुछ दिख नहीं पाता तो चारली को बहुत ही डर लग रहा होता है फ्राइंक को कुछ वे फरक नहीं पड़ता और इस गाड़ी का जो मशीन है इसको उसे फिल करना होता है वो बहुत ही जोर से गाड़ी चलाता है drifting भी इस करियों में वो करता है एक police officer इनको देख लेता है और pullover करता है Franks होता है इसे eye contact नहीं बनाता जिसे उसे पता ना चल सके कि अंदा है यह officer से sorry केता है वो केता है मेरे बेटे को इस car का speed देखना था क्या मैं इसे disappointed कर देता है officer केता है कि हाँ ऐसा है तुम्हें करना चाहिए और officer इसे छोड़ देने वाला होता है क्योंकि एक करनल है यह उसका respect करता है एक test day हो जाने के बाद Frank बहुत ही ठक जाता है Charlie फिर उसे hotel में लेकर आता है Charlie को कहता है कि मुझे cigar चाहिए इस सिगार लाने के लिए एक बहुत ही दूर के store पर उसे भेज रहा होता है Charlie जब नीचे जाता है तब उसे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो कर बड़े वो फिर से hotel room में आ जाता है जब वो room में देखता है तो करनल ने अपने जो uniform में वो पहन लिए उसके पास गने उसमें बुलेट से और वो अप खुद कुछ ही करने वाला है Charlie उसे रोकता है वो कहता है कि मैं तुम्हें ये करने नहीं दे सकता करनल कहता है कि मैं करने वाला हूँ तो मुझे रोक नहीं सकते अगर तुम यहां रुके तुम्हें भी मार दूँगा और अपने आपको भी मार दूँगा चारली उसे कहता है कि प्लीज ये गन रख दो तुम पेन में हो फ्रैंक कहता है कि तुम्हें क्या पता कि पेन क्या होता है फ्रांक केता है कि मैं तुम्हें मार दूंगा वैसे भी तुम्हारी लाइफ खतम हो चुकी है इसके बाद तुम्हारा करियर ओवर हो जाएगा जैसे तुम्हारे पैरेंस जीते थे वैसे तुम्हें जीना पड़ेगा क्योंकि तुम अच्छे से स्कूलिंग अफोर्ड नहीं कर पाऊंगे चारली अभी भी मानने रहा था करनल से ओगन चीन लेता है ये दोनों जगरने लग जाते है करनल फिर से अपनी गन ले लेता है करनल उससे कहता है कि अब मैं तुम्हार देने वाला हूँ वो काउंट करने लग जाता है Charlie कहते है कि वेसे मेरी लाइब अभर ये है अभी अभी तो तुमने कहा है Colonel भी कहते है ये मुझे अडाउट है कि मुझे एक करना चाहिए या नही और फिर वोगन रगदेता है Frank फिर Charlie से ड्रिंग मांगता है और ये तोनों कौच में बैट जाते है फ्रेंक केता है कि इतने साल मैं ये सब जीता रहा मेरा एक ही goal था कि मुझे भी एक company चाहिए थी जैसे wife होती है उसी तरह से compassionate उसे कोई चाहिए था Charlie केता है कि तुम अभी भी वो सब पास सकते हो Charlie उसे मजाग मजाग में केता है कि तुम compassionate हो तुम easy हो, तुमारे पास रहना बहुत ही fun है और तुम जब travel करते हो, तो बहुत ही fun बन जाते हो Frank भी ये मजाग में लेता है Frank उसे पूछता है, क्या तुम मेरी मजाग उड़ा रहे हो फिर ये दोनों इसमें हसने लग जाते है अब इनका फिर से घर जाने का time आजाता है जब एक car में होते है, तब Charlie को call आता है उसके जो principal थे, उसने यहने call किया होता है जब एक घर जाएगा, तो एक बड़ी सी meeting होने वाली होती है इसमें ये जो सब incident हुआ है, इसके बारे में hearing होने वाली होती है चारली को उसके school में फ्राइंट छोड़ देता है जाते हो उसके कही कर जाता है, कि मैं ठीक हूँ, कोई problem नहीं है चारली का जो face है, वो फिल करता है, वो कैसे दिखता है, ये उससे पता करना होता है जो hearing थी है, वो अब start हो जाती है चारली यहां बेठा हुआ होता है, वीली जो था, उसके parents भी यहां आय हुए है प्रिंसिपल है, फिर room address करने लग जाता है वो कैता है, कि हमारे जो institute है, इसकी integrity का है सवाल है इसलिए बहुत ही strictly, एक committee के सामने सब facts डाल रहा होता है यह फिर वीली को pressurize करता है, वो कहता है, कि जो भी सब हुआ था, यह मुझे clear cut बता हूँ वीली कहता है, कि मेरे contact lenses जो थे, वो on नहीं थे, मैं खुझी बता नहीं सकता उसे बहुत ज़ादा pressurize करने के बाद, अपने friends के नाम वो बता देता है अब चार्ली से question पूछने वाले होते हैं, तो भी वहाँ Frank आ जाता है यह Frank से पूछता है कि तुम कोन हो, Frank केता है कि इसके parent यहाँ आनी पाए मैं उनका अच्छा सा friend हूँ, मैं इसके parents की बिहाब में यहाँ बैठने वाला हूँ प्रिंसिपल फिर चार्ली से question पूछता है, तो उससे पूछता है कि तुम्हारे तो eyesight सही है तुम बता सकते हो कि यह चार लोग थे या नहीं थे चार्ली केता है कि मुझे ज़्यादा clear नहीं है, मैं कुछ देखने पाया उससे फिर से एक चार्ली कोछ बता था नहीं, फिर यह जो प्रिंसिपल होता है कमिंटी को कहता है, कि जो फिली था, इसने कॉंटाइ लेंसे नहीं पिने थे इसे हम कुछ बुलवा नहीं सकते, पर यह जो चार्ली है, इसने सब कुछ देखा था यह बिक चुका है, इसलिए हम इस पर भेलू नहीं कर सकते हैं हमारे इंस्टिट में हम इसे रहने नहीं दे सकते हैं इसे हमें एक्सपेल कर देना चाहिए फ्रैंक फिर यहाँ बोलने लग जाता है, वो कहता है, कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जो एक्चुल कल्परिट है, उने छोड़ कर दे रहे हो, और इसे तुम सजा दे रहे हो और इसने ऐसा किया भी क्या है, उसके फ्रैंज के लिए यह कवर कर रहा था इसके पास इंटेग्रिटी है, इसकी इंटेग्रिटी है मेंटेन कर रहा था इसे बोलने के लिए बोल कर तुम इस स्नीच बना रहे हो इस institute में तुम सब लोग को स्नीच बना रहे हो इसे तुम रियाल वर्ल में केसे जी पाओगे कोभी तुमारे सामने अगर मुश्किल आ जाये तुम इसे डर कर भाग जाओगे जो Charlie इसमें integrity है और किसी भी चीज़ के सामने ये डर कर भागेगा नहीं लाइफ में यही जादा important है Charlie जैसे लड़कों को तुम्हें protect करना चाहिए उसे institute से नहीं निकाल देना चाहिए एक दिन आएगा जब institute को Charlie proud बनाएगा जब Frank अपनी speech कतम करता है तो committee भी decide करती है कि Charlie को कुछ भी होना नहीं चाहिए Charlie और Frank को बहुत ही खुश होती है इस institute में एक teacher होती है जो भी Frank की age की होती है उसके पास आती है उसकी praise करती है Frank उसे directly बूश लेता है कि क्या तुमारी शादी हो चुकी है यह कुछ भी नहीं बोलती यह दोनों एक दूसरे से flood करने लग जाते है और यह date पर जाने वाले होते है Charlie Frank की घर उसे छोड़ने के लिए आता है जिस limo में वो आया था उस limo के driver को बहुत सारे पैसे वो दे देता है अपनी जो life है इसो अब better बनाना चाहता है Charlie भी देखकर खुश होता है और यह movie खतम हो जाती है Frank suicidal था उसके life बहुत ही खराब हो चुकी थी पर अपनी life बदलने के लिए कभी भी लेट नहीं हुआ होता कभी भी अपनी relationship पर काम कर सकते हो और सही decisions ले सकते हो Frank ने अपनी life सही करने के लिए पहले कदम तो ले लिए है उसकी जो Charlie के साथ relationship है यह भी अब eternal हो चुकी है यह beautiful movie एक अच्छे message के साथ यहाँ खतम हो जाती है झाल